दोस्तों इस दोड़ती भागती जिंदगी में हमसे रोजमर्णा के जरूरी काम भी छूड़ जाते हैं कभी समय की कमी की वज़े से तो कुछ साधन ना होने की वज़े से लेकिन अब ऐसी मशीने आ गई है जो आपका काम आसान कर देंगी तो जानिए इन मशीनों के बारे में इस मशीन को देखिए एक किसानों और डेरी फार्म वालों के लिए तो वर्दान है देखिए कितनी आसानी से एक कूड़ा हटाती जा रही है गायब हैस द्वारा फैलाई गई गंदगी को इस मशीन के मदद से कम समय में साफ किया जा सकता है जिबकि इस काम को हम घंटों में कर पाते हैं और हमें गंदगी भी सहनी पड़ती है ये मशीन इस तरह की तकलीफों को खत्म कर देगी ठीक ऐसी ही एक और मशीन है जो फैले हुए गोबर को आसानी से साफ करती हुए चली जाती है ये गोशालाओं में फैली गंदगी को कम समय में साफ सुत्रा कर सकती है जैसा कि आप देखी रहे हैं ये कैसे गोबर को एक तरफ से समेटती चली जा रही है अब इस घास काडने वाली मशीन को देखिए ये मशीन सड़क किनारे लगी घास को मिनटों में निपटा देती है देखे किस तरह से एक और की घास को काटती चली जा रही है ये दस लोगों का काम अकेले ही कर देती है वो भी फास्ट कुछ मिनटों में घास काटने वाली ऐसी कई तरहे की मशीने हैं जिने आप इस वीडियो में देख सकते हैं हैना कमाल की मशीने कितनी जल्ली जल्ली घास काट रही है घास तो घास ये सड़क किनारे की धूल मिट्टी भी साव कर रही है और अब इस मशीन को देखिए ये मशीन मिट्टी से कच्रा अलग करती है इस मशीन का इस्तेमाल आम दोर पर समुद्र और नदी किनारे या फिर खुले मैदानों में कच्रा अलग करने के लिए किया जाता है ये हैड्रोलिक्स पद्दती पर काम करती है देखिए किस फूर्ती से ये मिट्टी को छान रही है और कूड़े को अलग करने के बाद कूड़ा लेकर एक तरब फैंक रही है अब इस मशीन को देखिए इसे जॉंट वैक्यूम क्लीनर मशीन कहा जाता है ये शादी ब्या इवेंट एक कई तरह के जलसों के बाद महाँ फैंके गए कूड़े को साफ करती है वो भी बड़ी आसानी से देखिए किस तरह से फैंकी हुई चीजों को उठा रही है इस मशीन को बनाया है भारत की कमपनी क्लीन टेक इन्फरा ने आपको बता दे कि इस मशीन को बनाने का मकसद गंगा नदी को साफ करने का था देखा जाए तो ये मशीन बहुत काम की साबुत हुई बस शर्ते कि गंगा नदी को प्रदूशन मुक्त करने का काम जारी रहता ये मशीन एक मोटर बोट की तरह है जो पानी पे स्टीमर की तरह चलती है और तेरते-ते ये पानी में बहराई कचरे को समेढ जाती है यानि पानी की गंदगी को साफ करती है कैसे लगा दोस्तों इन मददगार मशीनों को देख कर और इनके बारे में सुनकर कॉमेंट करके बता दीजिए इनमें से कौन सी मशीन आपके मतलब की थी और कौन सी मशीन आप लेना चाहेंगे फिलाल हम चलते हैं जैहिंद बंदे मातरम